नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, इससे जस्ट पहले वाली वीडियोस में हमने लेड एसिड बैटरी का चार्जर बनाना सीखा था। आप सभी को पता है कि हमने एक repairing course स्टार्ट किया हुआ है जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। बट मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूं कि मैं इतने दिनों से वीडियोस नहीं डाल पा रहा हूं। दोस्तों देखिए, मेरी भी काफ़ी मजबूरियां होती है। आप सभी को पता है कि मैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट में पढ़ाता हूं, जिसमें कि मैं इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स बच्चों को पढ़ाता हूं। तो देखिए, वो काम मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मुझे अपना घर भी देखना होता है। बट इसी के चलते हुए मैं आपको टाइम नहीं दे पा रहा था। बट आपको मैं ये कोर्स अवश्य पूरा करवा दूंगा आने वाले 10-15 दिनों में, क्योंकि ये कोर्स अब ज़्यादा नहीं बचा है। 10-15 दिनों में मैं आपको कंप्लीट करवा दूंगा विद PRACTICAl के साथ। तो देखिए, वो काम मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, परंतु ये भी उतना ही ज़रूरी है। बट मेरी फाइनेंशियल दिक्कत थी जिसके कारण मैं इसको टाइम नहीं दे पा रहा था। बट विश्वास बनाए रखिए, मैं आपको ज़रूर ये कोर्स पूरा करवाऊंगा आने वाले 10 से 12 दिनों के अंदर। तो चलिए, आज का हमारा टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, जो विद्यार्थी अभी इसको भूल चुके हैं तो पहले एक बार वीडियोस को ज़रूर रिवाइज़ कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने इन वीडियोस में जैसे हमारी 33 यानी कि 33 वीडियोस हो कंप्लीट हो चुकी थी, जिसमें मैंने डायोड के बारे में, रजिस्टर के बारे में सारी बेसिक नॉलेज जो थी वो मैंने दे दी थी, उनको चेक करना भी बता दिया था मल्टीमीटर के साथ। तो आज जो हमारा टॉपिक है वह है ट्रांजिस्टर। तो देखिएगा, आज हम ट्रांजिस्टर करने वाले हैं। ट्रांजिस्टर को बिल्कुल बेसिक से करेंगे, जितना हमारे लिए काम में आता है उतना ही करेंगे, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। repairing course के सिद्धांत से ही इसे करेंगे। अगर मैं थ्योरी के हिसाब से करवाने लग जाऊं तो यह 3 से 4 दिनों का टॉपिक है, परंतु आज हम 15 से 20 मिनट की वीडियोस में इसे ख़त्म कर लेंगे ताकि हमें repairing करना आ सके। तो देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है वह है ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर देखिए दोस्तों, डायोड आपको पता है, डायोड का जो सिंबल होता है वह ये होता है। डायोड में दो पॉइंट होते हैं, यानी दो टर्मिनल होते हैं, एक साइड पी और दूसरी साइड एन। और डायोड दिखने में कैसा होता है आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। दिखने में कुछ ऐसा होता है, एक एक तरफ जो है सिल्वर कलर का निशान होता है, वह क्या होता है, एन साइड, और दूसरी साइड पी होती है। अब ट्रांजिस्टर की बात करें तो देखिए ट्रांजिस्टर कैसे बनता है। सिंपल सी बात है, ट्रांजिस्टर क्या है, एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है जिसके अंदर दो डायोड आपस में जुड़े होते हैं। बस इतना सा आप याद रखो, आपको ट्रांजिस्टर समझ में आ जाएगा। देखिए कैसे, आप एक डायोड लीजिए, इसी तरह से एक और डायोड लीजिए, उनको आप सीरीज में जोड़ दीजिए। बस इतना सा ही काम करना है, ट्रांजिस्टर तैयार है। मैंने सिर्फ थियोरेटिकली बताया है, ऐसा नहीं है कि आप दो डायोड को practically जोड़ने लग जाओ। दो डायोड को practically जोड़ने पर ट्रांजिस्टर नहीं बनता, थियोरेटिकली समझने के लिए मैंने आपको बताया है।
ठीक है, हाँ, ये आपस में जुड़े होते हैं ट्रांजिस्टर के अंदर, इंटरनली, इंटरनली जुड़े होते हैं। एक्सटर्नली आप अगर आप दो डायोड को जोड़ते हो तो वह ट्रांजिस्टर नहीं बनेगा, डायोड ही रहेगा। ठीक है, बट मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं कि आप दो डायोड को इस तरह से जोड़ दीजिए। देखिए ये टर्मिनल कौन सा है, पी, ये टर्मिनल कौन सा है, पी, और दोनों डायोड के एन टर्मिनल आपस में जुड़े हुए हैं। ये कौन सा बन गया, पीएनपी। तो ये क्या बन गया, एक ट्रांजिस्टर बन गया। अब ये तो बिल्कुल बेसिक है। ट्रांजिस्टर का सिंबल क्या है, देखिए सिंबल क्या है, आपको इस तरह से होल बनाना है, बीच में एक बार दीजिए। हमने क्या किया, तीन, तीन टर्मिनल जो है वो बाहर निकाल दिए हैं। ये ट्रांजिस्टर का क्या बन गया, सिंबल बन गया। अब डायोड में दो सिरे होते हैं, देखिए पी और एन, इसमें तीन सिरे होते हैं। इसमें पी और एन नहीं बोलेंगे, इसमें बोलेंगे बेस, कलेक्टर और इमिटर। देखिए ये वो पॉइंट है जहां पर दोनों डायोड आपस में क्या हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं। तो इस पॉइंट को क्या बोलेंगे, जिस पॉइंट पर दोनों डायोड आपस में जुड़ रहे हैं इसे क्या बोलते हैं, बेस बोलते हैं, बेस बोलते हैं। क्या लिखोगे, बेस। इसी तरह से यहां पर एक आपको चिन्ह लगाना है, एरो का निशान लगाना है। देखिए ये अंदर की तरफ हो सकता है या बाहर की तरफ हो सकता है, अभी बात करेंगे। जिस तरफ ये एरो का निशान है वो पॉइंट होता है कौन सा, इमिटर, और जो बची हुई पिन है वो होती है कलेक्टर। देखिए ट्रांजिस्टर में तीन पिन होती है, बेस, इमिटर एंड कलेक्टर। अब ये हमने एरो लगाया है तो इसका क्या मतलब है अभी आपको समझ में आ जाएगा। देखिए एक तो ये सिंबल है ट्रांजिस्टर का, आपसे कोई पूछ ले कि ट्रांजिस्टर का सिंबल कौन सा होता है तो ये होता है सिंबल। अच्छा, दिखने में कैसे होते हैं आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ऐसे ट्रांजिस्टर होते हैं, भांति भांति के ट्रांजिस्टर होते हैं, अलग अलग दिखने में होते हैं। बट ट्रांजिस्टर के हमेशा तीन टर्मिनल होंगे, ट्रांजिस्टर के हमेशा एक, दो और तीन टर्मिनल होंगे। तीनों टर्मिनल कौन से कौन से होंगे, बेस। देखिए बेस कौन सा सिरा होगा, जहां पर दोनों सिरे आपस में जुड़ रहे हो। देखिए एन और एन जुड़ा हुआ है तो एन सिरा यानी ये बेस है, और जिस तरफ एरो का निशान होता है उसे माना जाता है हमेशा कलेक्टर, और ये सॉरी इमिटर और ये कलेक्टर। तीन पिन आपको याद रखने हैं। अब देखिएगा, ये तो हमने एक सिंबल बनाया है, एक और सिंबल बनाते हैं। यहां बना दीजिए, हॉल बनाइए, सेम टू सेम वैसे ही बना दीजिए।
इसमें हमने एरो अंदर की तरफ रखा है तो इसमें आप एरो बाहर की तरफ रखिए। देखिए ये क्या है, बेस है, ये क्या है, इमिटर है, ठीक है, ये बेस है, ये इमिटर है, और ये है कलेक्टर, ये है कलेक्टर। अब देखिए इसमें एरो अंदर की तरफ है और इसमें एरो क्या है, बाहर की तरफ। अब देखिए आपको एक बात याद रखनी है, एरो अंदर की तरफ है और करंट की दिशा कैसे होती है। जैसे अगर मैं यहां ये बनाऊं तो ये क्या दर्शा रही है मुझे कि करंट ऊपर की तरफ जा रहा है। करंट कहां जा रहा है, ऊपर की तरफ। और करंट की दिशा कैसे होती है, प्लस से माइनस की ओर। बिल्कुल सही बात है, ये करंट अंदर की ओर जा रहा है, यानी कि कैसे जा रहा है, प्लस से माइनस की ओर। ओके, प्लस को हम क्या बोलते हैं, पी, माइनस को हम क्या बोलते हैं, नेगेटिव। देखिए पॉजिटिव नेगेटिव और ये बचा क्या हुआ, पॉजिटिव। देखिए सेम यही चीज बन गई ना, N N negative positive negative. Simple सी बात है, करंट की दिशा प्लस से माइनस की ओर होती है, यानी प्लस से माइनस की ओर करंट जा रहा है तो ये सिरा कौन सा है, पी सिरा है, और ये सिरा कौन सा है, एन सिरा है, बचा हुआ भी पी सिरा हुआ। यानी कि ये ट्रांजिस्टर कौन सा है, ये ट्रांजिस्टर है हमारा पी एन पी। ये ट्रांजिस्टर कौन सा है, पी एन पी, जो कि बिल्कुल यहां दिख रहा है। इसी तरह से इसके अंदर एरो का निशान देखिए कहां पर है, बाहर पर, बाहर की ओर इसमें एरो का निशान है। करंट कैसे चलता है, प्लस से माइनस की ओर चलता है, तो यानी कि यहां प्लस है और यहां माइनस है, यानी कि बेस कौन सा है, प्लस यानी पॉजिटिव, ये क्या है नेगेटिव, और ये क्या है नेगेटिव, यानी कि ये कौन सा ट्रांजिस्टर है, ये है एन पी एन। ये लीजिए, दो तरह के ट्रांजिस्टर होते हैं, पीएनपी और एनपीएन। पीएनपी कैसे मिला, जब दो डायोड का एन सिरा आपस में जोड़ दिया तो एक एन बना और दोनों तरफ पी बना। इसी तरह से इसके अंदर भी क्या होगा, दोनों डायोड का पी सिरा आपस में जोड़ दिया। देखिए इसमें एन सिरा जोड़ा है, इसमें दोनों का पी सिरा जोड़ दिया, यानी ये पॉजिटिव और नेगेटिव और नेगेटिव, यानी कि पीएनपी ट्रांजिस्टर जिसमें दो डायोड के पी सिरे आपस में जुड़े हो और एन एन, इस तरह से। तो दोस्तों ये मैंने आपको समझने के लिए बताया है, आप ये मत समझिएगा कि आप दो डायोड जोड़ोगे तो आप ट्रांजिस्टर का निर्माण कर लोगे। ये इंटरनली जुड़े होते हैं, क्रिस्टल में जुड़े होते हैं, ठीक है। तो ये आप बिल्कुल समझ लीजिए, सिंपल सी बात है। देखिए डायोड को चेक करना आता है ना आपको, बिल्कुल मैंने आपको सिखाया है। पॉजिटिव नेगेटिव डायोड के अंदर दो बायस होते हैं, फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस। फॉरवर्ड बायस में मल्टीमीटर से आप कंटिन्यूटी बेस से चेक करते हैं तो एक तरफ फॉरवर्ड बायस में रीडिंग आती है, दूसरी तरफ कोई रीडिंग नहीं आती, सिंपल सी बात है। इसमें क्या करोगे, इन दोनों पॉइंट पर आप चेक कर लीजिए, एक रीडिंग आएगी, उल्टा चेक करेंगे कोई रीडिंग नहीं आएगी। इसी तरह से इन्हें चेक कर लीजिए, एक रीडिंग आएगी, रिवर्स में चेक करोगे कोई रीडिंग नहीं आएगी, इसका मतलब ट्रांजिस्टर सही है। जिस तरह से डायोड को चेक किया जाता है ना, सेम टू सेम उसी तरह से ट्रांजिस्टर को भी चेक किया जाता है। तो ट्रांजिस्टर को भी हम चेक करना सीखेंगे। तो सबसे पहले आपको इतना समझ में आ जाना चाहिए। आपने इमेज में देख लिया है ट्रांजिस्टर कैसा होता है, सिंबल ये देखिए बना कैसे आपने देख लिया। अब थोड़ी सी हम वर्किंग समझ लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मोस्टली ट्रांजिस्टर के दो ही काम होते हैं। ट्रांजिस्टर के मोस्टली दो काम होते हैं। वैसे बहुत से काम आप इससे कर सकते हैं, बट बात है आपके समझने की। तो मोस्टली दो काम होते हैं। पहला तो होता है इलेक्ट्रॉनिक स्विच की तरह, यानी कि इसे आप इलेक्ट्रॉनिक स्विच बना सकते हो। तो पहला काम ट्रांजिस्टर का होता है इलेक्ट्रॉनिक स्विच की तरह, स्विच की तरह, एज ए इलेक्ट्रॉनिक स्विच। दूसरा काम क्या होता है, सिग्नल को एम्पलीफाई करना, सिग्नल को सिग्नल एम्पलीफाई करना, सिग्नल एम्पलीफायर। देखिए ट्रांजिस्टर दो तरह से काम कर सकता है, सिग्नल को एम्पलीफायर कर सकता है। सपोज कीजिए कि एक छोटा सिग्नल है, इस सिग्नल को बढ़ाना है, तो आप ट्रांजिस्टर की सहायता से आप इस सिग्नल को बढ़ा सकते हैं, उसका एम्पलीट्यूड बढ़ा सकते हैं, उसे काफी हद तक बढ़ा सकते हैं। तो एज ए एम्पलीफायर आप ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक स्विच, देखिए दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक स्विच जो, जो रिमोट कंट्रोल डिवाइसेस है, जैसे कि हम आ, कोई भी रिमोट कंट्रोल डिवाइस की बात कर लीजिए, जैसे रिमोट कंट्रोल पंखा है, तो आप रिमोट से कोई बटन प्रेस करते हो तो पंखे को सिग्नल मिलता है और उस सिग्नल को स्विच कराने के लिए हम ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक स्विच की तरह काम करता है। मैनुअल स्विच तो नॉर्मली हमारे घरों में लगा होता है चालू बंद करने के लिए, जो यहाँ पर नॉर्मली ऑन ऑफ करने के लिए लगा होता है। बट इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जहाँ पर चीज़ को चालू बंद करवाना हो या स्विचिंग करवानी हो तो हम ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल करते हैं। या सिग्नल को बढ़ाना हो, देखिए सिग्नल कोई भी हो सकता है, ऑडियो सिग्नल हो सकता है। विवाह शादियों में बड़े-बड़े एम्पलीफायर चलते हैं, उनमें क्या होता है, ट्रांजिस्टर होता है, वो ऑडियो सिग्नल को बढ़ा रहा है, वीडियो सिग्नल भी होता है, बहुत तरह के सिग्नल होते हैं। तो कोई भी सिग्नल हो आप ट्रांजिस्टर से बढ़ा सकते हो, सिंपल सी बात है, दो काम होते हैं। तो देखिए अब थोड़ी सी हम वर्किंग समझ लेते हैं। देखिए ट्रांजिस्टर की वर्किंग समझना थोड़ा कठिन है, बट मैं बिल्कुल स्मॉल तरीके से आपको बता दूंगा, जिसमें कि आप एज ए स्विच भी काम करवा सकते हो और एज ए एम्पलीफायर भी ट्रांजिस्टर से काम करवा सकते हो। देखिए बेसिक क्या है ट्रांजिस्टर का। बेसिक आप इस, ये आप सपोज कीजिए मैं एक टोंटी बना रहा हूँ, टोंटी समझते हो, ये एक टोंटी है और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, वाल्व लगा हुआ है चालू बंद करने के लिए इसे।
देखिए, जहाँ से पानी आ रहा है, जहाँ से इस टोंटी में पानी प्रवेश कर रहा है, इसे आप नाम दे दीजिए कलेक्टर। और जहाँ से पानी फ्लो हो रहा है, निकल रहा है, उसे आप कह दीजिए क्या, इमिटर। और ये जो है, यानी कि इसका वाल्व चालू बंद, इसे धीरे करने के लिए, तेज करने के लिए, इसे आप क्या कह दीजिए, बेस कह दीजिए। ये लीजिए, यानी कि किसी ट्रांजिस्टर में हम बेस को कंट्रोल करके, बेस धारा जो है उसे कंट्रोल करके उसकी एमिटर धारा बढ़ा घटा सकते हैं। यानी कि इस बेस करंट को मैं कंट्रोल करके यहाँ पर पानी का फ्लो रोक सकता हूँ, बढ़ा सकता हूँ, कम कर सकता हूँ। सिंपल सी बात है, ये देख लीजिए। तो चलिए इस तरफ मैं ट्रांजिस्टर बनाता हूँ ताकि हम थोड़ी सी इसकी वर्किंग समझ पाएँ। बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से आपको समझाऊंगा ताकि आपको उससे से अच्छे से समझ में आ जाए। बेस और एमिटर और कलेक्टर, इसको हमने इस तरफ रखा है, यानी कि ये कौन सा ट्रांजिस्टर है, अगर एरो का निशान बाहर की तरफ हो तो NPN trangister ये है। तो देखिएगा इसकी थोड़ी सी वर्किंग हम समझ लेते हैं। एक NPN trangister है, NP और N, तीन टर्मिनल इसके हैं। बीच वाला टर्मिनल क्या है, बेस है, और इधर वाला टर्मिनल क्या है, इमिटर, और ये क्या है, कलेक्टर। सिंपल सी बात है। अब आप एक मुझे बात बताइए, क्या मैं इन दोनों पॉइंट पर एक बैटरी लगाऊं तो क्या ट्रांजिस्टर काम करेगा? देखिए कैसे लगाता हूं, प्लस माइनस, ठीक है, और यहां बीच में हम एक लोड जोड़ देते हैं, ये हमने एक लैंप लगा दिया। अब आप मुझे ये बताइए कि क्या यह लैंप काम करेगा, क्या यह लैंप ग्लो करेगा? अगर आपने मेरी पहले वाली वीडियोस देखी है तो आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं कि ये लैंप ग्लो नहीं करेगा, क्योंकि देखिए डायोड है, डायोड में दो सिरे होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, पी एन इन्हें बोला जाता है। अगर बैटरी का पॉजिटिव इससे जुड़ा हुआ है तो ये काम करता है, परंतु इसमें देखिए ये एन यानी नेगेटिव तो नेगेटिव के साथ जुड़ा हुआ है, परंतु इधर भी क्या है, नेगेटिव है, यानी कि ये ट्रांजिस्टर काम नहीं करेगा। अब हमें ये जो बेस टर्मिनल है इसका यूज करके इसे काम करवाना पड़ेगा। देखिए कैसे करेंगे। हमने क्या किया, एक और सोर्स लिया और यहां एक छोटी बैटरी, सॉरी का इस्तेमाल किया एक रेजिस्टेंस के साथ, और ये एक रेजिस्टेंस जो है वो वेरिएबल रेजिस्टेंस है, यानी कि चेंज कर सकते हैं। तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ हमने एक बैटरी लगाई है, ये बैटरी का क्या है, पॉजिटिव है, और ये क्या है, नेगेटिव है। बैटरी का पॉजिटिव ट्रांजिस्टर के बेस से जुड़ा हुआ है और बेस क्या है, पॉजिटिव है। आई बात समझ में? बैटरी का पॉजिटिव ट्रांजिस्टर का पॉजिटिव एक साथ जुड़ा हुआ है, ये नेगेटिव ट्रांजिस्टर का एन सिरा जुड़ा हुआ है, यानी कि ये एक इतना इतना अगर बात करें, इतना इतना हिस्सा, तो क्या ये आपको डायोड की तरह नहीं लग रहा? मतलब है तो डायोड ही, इतना इतना हिस्सा, ये देखिए पी और एन, यानी कि इस कंडीशन में ये इतना हिस्सा फॉरवर्ड बायस में आ गया है और इसमें से एक करंट फ्लो होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा, बिल्कुल होगा। और जब इस सिरे में से करंट फ्लो होगा तो इसी के मुताबिक इसमें भी एक करंट फ्लो होगा, इसी के मुताबिक यानी इसी के अनुपात में इसमें भी एक करंट फ्लो होगा, परंतु ये जो करंट होगा इसको मुकाबले काफी गुना ज्यादा होगा। सिंपल सी बात है, हमने इस जंक्शन को फॉरवर्ड बायस में रखा जिसके कारण इसमें भी करंट फ्लो होने लगा। अब करंट फ्लो इसमें भी होगा। ये लीजिए, ये है ट्रांजिस्टर का बेसिक, बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से मैंने आपको बताया है। देखिए हमने इस सेक्शन को फॉरवर्ड में रखा, पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ, नेगेटिव नेगेटिव के साथ, यानी कि ये फॉरवर्ड में है, ये तो काम करेगा, इसके काम करने से ये ऑटोमेटिक काम करता है भाई। अब इस रेजिस्टेंस से अगर मैं इस करंट की वैल्यू चेंज करता हूं, इस करंट की वैल्यू चेंज करता हूं, तो यहां भी बहने वाले करंट की मात्रा में फर्क आएगा, चेंज होगा। जैसे ही मैं इसे इस करंट को कम करूंगा, यहां पर बहने वाली जो करंट है ये भी कम हो जाएगा। यानी कि ये लैंप मैं इससे कंट्रोल कर रहा हूं, ये एक इलेक्ट्रॉनिक स्विच की तरह काम कर रहा है। अगर मैं इसका कनेक्शन तोड़ दूं यहां से, तो ये भी लैंप जो है बुझ जाएगा, और अगर मैं इसको कनेक्शन देता हूं तो ये लैंप भी चालू हो जाएगा। ये क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक स्विच की तरह काम कर रहा है। यहां पर अगर हम कोई सिग्नल दें, यहां पर बैटरी के स्थान पर अगर हम कोई सिग्नल दें, तो वही सिग्नल एम्पलीफायर रूप के रूप में यहां मिलेगा मुझे। या, या यानी कि अगर मैं यहां पर कोई ऑडियो सिग्नल देता हूं, यहां पर अगर मैं कोई ऑडियो सिग्नल देता हूं तो, तो उसी ऑडियो सिग्नल के अनुसार ये बल्ब ग्लो करेगा। सिंपल सी बात है। तो एज ए एम्पलीफायर भी ये काम करता है ट्रांजिस्टर, सिंपल सी बात है। हुआ कैसे, देखिए हुआ कैसे, सिंपल सी बात है, मैं आपको बता देता हूं।
करंट की दिशा तो होती है देखिए प्लस से माइनस की ओर, और आपने एक और चीज पढ़ी होगी जो कि है इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की जो दिशा है वो माइनस से प्लस की ओर होती है, प्लस से माइनस की ओर नहीं होती। देखिएगा ये जो पी सिरा है, पी में क्या होती है, होल की अधिकता होती है, बहुत सारे होल होते हैं। आपने शायद तक आईटीआई की बुक्स में पढ़ा होगा, इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ा होगा जब आपने डायोड किया था। अगर नहीं पढ़ा तो इधर देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। और एन है, इसका मतलब यहां पर इलेक्ट्रॉन की क्या है, अधिकता है। यहां पर इलेक्ट्रॉन की अधिकता है, इधर भी एन है तो यहां पर इलेक्ट्रॉन की क्या है, अधिकता है, यानी कि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन यहां पड़े हैं। बीच में क्या है, होल पड़े हैं। होल क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, नेगेटिवली चार्ज होते हैं। देखिएगा यहां पर हमने एक बैटरी लगाई तो, तो देखिए माइनस टर्मिनल यहां है, तो यानी कि माइनस टर्मिनल से इलेक्ट्रॉन जब निकला तो यहां आया, इलेक्ट्रॉन यहां आया, और यहां भी बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं और इलेक्ट्रॉन हमने यहां से दिया। तो इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होता है, रिपल्सन होता है, क्योंकि यहां भी माइनस चार्ज है और इस पर भी माइनस चार्ज है। तो इसमें से इलेक्ट्रॉन जो है काफ़ी कूद करके इस जंक्शन में आ जाते हैं, होल में फिल हो जाते हैं, होल में फिल हो जाते हैं, जिसके कारण एक करंट फ्लो होता है जो कि इस सेक्शन में होता है, इतना इतना। अब देखिए इलेक्ट्रॉन के यहाँ पर अमाउंट बहुत ज़्यादा है, तो देखिए कुछ इलेक्ट्रॉन इस बैरियर में ना जा करके इस बैरियर को क्या कर देते हैं, पार कर देते हैं, डायरेक्ट इस सेक्शन में कूद जाते हैं। डायरेक्ट जब यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है और इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो इसमें से कुछ इलेक्ट्रॉन तो इधर जाएंगे, होल में फिल हो जाएंगे, परंतु काफ़ी इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से कूद करके सीधा इस सेक्शन में आ जाएंगे। अब इधर क्या है, पॉजिटिव, और इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज होता है, माइनस का, यानी कि अब ये जो इलेक्ट्रॉन है पॉजिटिव की तरफ खींचे चले जाएंगे। ये लीजिए, और इलेक्ट्रॉन आया इस बैटरी में, और जब यहाँ इलेक्ट्रॉन आया तो बैटरी से निकलते हुए वापस इस जंक्शन में चला गया, यानी कि इसके करंट फ्लो होने से इसमें भी हमें एक करंट की मात्रा मिली। यानी कि इस जंक्शन को अगर मैं करंट को चेंज करता हूं तो इसमें भी होने वाले करंट की मात्रा जो है वो चेंज होगी। बस इतनी सी बात है, सिंपल सी बात है। बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है, सारे इलेक्ट्रॉन इसमें ना जा करके कुछ इलेक्ट्रॉन तो इसमें जाते हैं, बाकी इलेक्ट्रॉन जो है डायरेक्ट कूद जाते हैं, और यहाँ आने से बैटरी का पॉजिटिव जुड़ा हुआ है तो वो उसको खींच लेता है। सिंपल सी भाषा में मैं आपको बता रहा हूँ, सिंपल सी बात है, तो समझ लीजिए। यही है ट्रांजिस्टर, इसी तरह से काम करता है हमारा ट्रांजिस्टर। अब ट्रांजिस्टर पे बेस्ड सर्किट आपको करवाऊंगा, जिससे आप एलडीआर सर्किट वगैरह छोटे मोटे जितने भी प्रोजेक्ट है वो बना सकते हैं। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, आप समझिए और अपने इमेज में देखा है। इससे नेक्स्ट वाली वीडियो में हम ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे, उसकी H F E value check करेंगे, यानी कि ये कितने, आ, कितना गेन हमें दे सकता है एम्पलीफायर के रूप में।
और भी आगे बहुत कुछ सीखने के लिए है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.